तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कच्चे केले का कोफ्ता। वैसे तो कोफ्ता बहुत ही चीज़ों से बनती है, जैसे कि ब्रेड का कोफ्ता, आलू का कोफ्ता, कटहल का कोफ्ता, मगर मैं आज बनाऊंगी कच्चे केले का कोफ्ता। ऐसे कोफ्ता तो सभी बनाते हैं, मगर जैसे मैं बनाती हूँ वैसे बना के खाइए। ये इस कोफ्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसमें बहुत ही कम समय लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए लेंगे हम कच्चा केला, जिसे कि अच्छे से धोकर छील लेंगे। छीलने के बाद इसे हमें बॉयल करना है। आप चाहे तो छिलका सहित भी बॉयल कर सकते हैं, बाद में इसका छिलका निकाल सकते हैं। फिर कुकर में हम सारे केला को डालकर थोड़ा पानी डालकर इसे लो मीडियम फ्लेम पर दो विसिल आने तक पका लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा केला पक गया है। फिर केला को हम कर लेंगे ठंडा। ठंडा करने के बाद केला में हम डाल देंगे चार चम्मच बेसन। आप बेसन कोई भी ले सक-, ले सकते हैं, फाइन वाला, मोटा वाला, कोई भी ले सकते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, मेरे घर की लाइट चली गई है, इसलिए वीडियो थोड़ा ब्लैक आ गया है। फिर उसमें हम डाल देंगे हल्दी का पाउडर, फिर डालेंगे धनिया का पाउडर, फिर डालेंगे जीरा पाउडर और फिर डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। फिर उसमें हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक डालने के बाद फिर उसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और फिर उसे हमें हाथों से अच्छे से मसलते हुए मिलाना है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसमें उबला हुआ आलू भी डाल सकते हैं, मगर मैं इसे सिर्फ कच्चा केला से ही बना रही हूँ। आप इसे उबला हुआ आलू डाल के भी बनाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, इसलिए आप इसमें उबला हुआ आलू भी डाल सकते हैं। जब हमारा मसाला अच्छे से केला में मिल जाए तो फिर इसे हम रख देंगे साइड में। साइड में रखने के बाद फिर हम गैस पे चढ़ाएंगे कढ़ाई और कढ़ाई में हमें बादाम रोस्ट कर लेना है, इसलिए इसमें हम ले लेंगे बादाम और बादाम को लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से हमें रोस्ट करना है। तब तक हमें चलाते रहना है जब तक कि हमारा बादाम अच्छे से रोस्ट ना हो जाए। जब हमारा बादाम अच्छे से रोस्ट हो जाए तो फिर इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल कर साइड में रख देंगे। फिर उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे सरसों तेल और आप चाहें तो इसे रिफाइन ऑयल में भी बना सकते हैं, मगर सरसों तेल में ये ज़्यादा ही टेस्टी बनती है। फिर जो हमने कोफ्ता के लिए मसाला बनाकर तैयार किया है, इसे आप छोटा-छोटा पकौड़े जैसा इसका आप तल लीजिए।
पकौड़ा को हमें लो मीडियम फ्लेम पर ही तलना है, हाई फ्लेम पर नहीं तलना है, नहीं तो सारे पकौड़े हमारे जल जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरे चैनल का सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पकौड़ा तल रहा है। पकौड़े को ज़्यादा है, बस थोड़ा लाल हो जाए तो हम पकौड़े को निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा सारा पकौड़ा तल गया है। फिर हम लेंगे एक मिक्सर ग्राइंडर जार, उसमें हम जो मूंग मूंगफली को रोस्ट करके रखे हैं उसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। फिर उसी जार में हम ले लेंगे एक कटा हुआ टमाटर और ले लेंगे लहसुन। लहसुन आप छिलका वाला लीजिए, इससे सब्जी ज़्यादा ही टेस्टी बनती है। उसके बाद ले लेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। फिर हम गैस पे चढ़ा लेंगे दूसरी कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे सरसों तेल। जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें हम डाल देंगे हींग और जीरा। फिर जब हमारा हींग और जीरा अच्छे से पक जाए तो कुछ खड़े गरम मसाला डाल देंगे और फिर डाल देंगे उसमें कटा हुआ प्याज। कटा हुआ प्याज डालने के बाद उसे लो लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से प्याज को भूनना है। फिर उसमें हम जो टमाटर का पेस्ट बना के रखे हैं उसे डाल देंगे, तेज़पत्ता डाल देंगे, फिर डाल देंगे हल्दी पाउडर, फिर डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, फिर डालेंगे जीरा पाउडर, फिर हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर और फिर उसमें हम डालेंगे एक चम्मच किचन किंग और तीखा करने के लिए कुटी हुई लाल मिर्च। आप चाहे तो आपके फैमिली में जैसा तीखा पसंद करते हैं उतना ही डालिएगा। फिर जो हमने रोस्ट किया हुआ बादाम को पाउडर बना कर रखा है उसे भी हमें इसमें डाल देना है। डालने के बाद थोड़ा पानी डालकर इसे हमें लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनना है। इस मसाला को तब तक भूनना है जब तक इससे तेल अलग ना हो जाए। जब हमारा मसाला अच्छे से भून जाए तो उसमें हम डाल देंगे थोड़ा पानी और पानी डालने के बाद उसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और फिर उसे हम उबलने देंगे। जब हमारा पानी अच्छे से उबल जाए, ग्रेवी हमारा तैयार हो जाए तो उसमें जार जो सारे कोफ्ता बना के रखे हैं उसे हमें हम डाल देंगे और डालने के बाद उस फ्लेम को हम थोड़ा लो मीडियम कर देंगे और लो मीडियम फ्लेम पर इसे हमें अच्छे से पकाना है। फिर इसमें हम डाल देंगे रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी, फिर डालेंगे थोड़ा गरम मसाला, फिर डालने के बाद उसे अच्छे से चलाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा कोफ्ता बनकर तैयार हो गया। आप इसे धनिया पत्ता इसमें डाल दीजिए। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आराम से खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। मैं तो इसे आज चावल के साथ बनाई हूँ। आप जिस भी चीज़ के साथ बनाना चाहते हैं तो बनाइएगा और खाइए और अपने फैमिली को खिलाइए। फिर मिलेंगे अगले रेसिपी के साथ। Thank you.